तो फ्रेंड्स, चलिए बनाते हैं कच्चे आलू से बहुत ही क्रिस्पी, मज़ेदार, क्विक एंड इजी सुबह का नाश्ता। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे 2 कच्चे मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं जिन्हें मैंने छील लिया है। अब हम दोनों आलूओं को ग्रेटर की सहायता से बारीक ग्रेट कर लेंगे। आज की रेसिपी काफ़ी ज़्यादा टेस्टी, क्रिस्पी और हेल्दी भी होने वाली है, तो वीडियो को पूरा वॉच करें। तो आप देख सकते हैं मैंने दोनों आलूओं को अच्छी तरीके से ग्रेट कर लिया है। अब हम इन्हें 2-3 पानी से अच्छे से धो लेंगे ताकि इसमें का सारा स्टार्च निकल जाए। इसके बाद इनका सारा पानी निचोड़ लेंगे। रेसिपी काफ़ी ज़्यादा सिंपल एंड इजी होने वाली है, बहुत ही आसान रेसिपी है जिसे आप डेली बनाकर खा सकते हैं मिनटों में। तो देखिए आलू को ग्रेट करके मैंने अच्छे से धोकर निचोड़ लिया है। अब मैं इसमें डाल दूंगी आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, आधा छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। इसे बाइंड करने के लिए और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनाने के लिए 1 बड़ा चम्मच ऐड कर देंगे चावल का आटा। चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह पे कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बट चावल के आटे से ये काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और हल्के हाथों से इन्हें मिक्स कर लेंगे। सुबह की जल्दी में इस नाश्ते को आप फटाफट से बनाकर तैयार कर सकते हैं। बहुत ही कम चीज़ें लगती है इसे बनाने में और खाने में तो इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आप पूछिए मत। इसे मिक्स करके साइड में रख देते हैं। अब लेंगे 2 ब्रेड के स्लाइसेस। सबसे पहले उन्हें ट्रायंगल में हम कट कर लेंगे। ये नाश्ता आप इंस्टेंटली बना सकते हैं, मेहमान आ जाएं उनको दे सकते हैं, कोई आलू वालू उबालने की ज़रूरत आपको नहीं है। बिल्कुल नई रेसिपी है। जैसा कि आप सभी जानते हैं फ्रेंड्स, मैं हमेशा ही आपके लिए quick and easy, low budget, tasty नई रेसिपीज़ लेकर आती रहती हूँ। तो अगर आप भी देखना चाहते हैं ऐसी रेसिपीज़ तो अभी मेरे चैनल को कर लें सब्सक्राइब, साथ ही बेल बटन ऑल पे प्रेस कर लें। ऑल पे प्रेस करने से आप मेरे वीडियो सबसे पहले देख पाएंगे। अब मैंने यहाँ पे ट्रायंगल शेप में कटा हुआ पीस ले लिया है ब्रेड का। इसके ऊपर जो हमने फिलिंग बनाई हुई है कच्चे आलू की, उसे इस तरह से लगा देंगे। दोनों साइड में आपको लगाना है और हल्का हल्का दोनों साइड में प्रेस कर देना है। इससे ये अच्छे से इसमें चिपक जाएगा, क्योंकि बाइंडिंग के लिए हमने इसमें चावल का आटा डाला हुआ है, तो इससे ये काफ़ी ज़्यादा क्रिस्पी भी बनेगा और अच्छे से ये बाइंड होकर चिपक भी जाएगा इसमें। तो इस तरह से दबाने से बिल्कुल भी नहीं निकलता है। दोनों साइड में इस तरह से आलू का मसाला लगाने के बाद हल्के हाथों से प्रेस कर देंगे। इसी तरह से हम सभी को कोट करके तैयार कर लेंगे। सुबह के नाश्ते और बच्चों के लंच बॉक्स के लिए बिल्कुल परफेक्ट रेसिपी है, जो कि बच्चों से लेकर बड़ों तक को पसंद आती है। अब चलेंगे हम गैस की तरफ। तो यहाँ पे एक तवे को मैंने अच्छा तेज गरम कर लिया है। इसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच तेल। तेल को अच्छे से तवे पे फैला देंगे। ब्रेड के नाश्ते को डाल देंगे तवे पे। अब हम इन्हें 2 मिनट तक एक साइड से अच्छा क्रिस्पी होने तक सेक लेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पे इन्हें सेकना है। जब ये एक साइड से अच्छे से सिक जाए तो दूसरे साइड में भी हल्का हल्का सा तेल लगा देंगे और इन्हें पलट कर दूसरे साइड से भी हम सेक लेंगे इसी तरह से। आप देख सकते हैं एक साइड से काफ़ी बढ़िया से सिक चुका है, कलर देख सकते हैं काफ़ी अच्छा आ गया है। आलू इसमें के पक चुके हैं, बट हम इन्हें दोनों साइड से उलट पलट करते हुए और 2 मिनट तक सेक लेंगे, बिल्कुल सुपर क्रिस्पी होने तक। ये रेसिपी का एंड नहीं है, आगे भी इसमें बहुत सारे ट्विस्ट आने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा वॉच करें। आप देख सकते हैं 2 मिनट तक एक्स्ट्रा मैंने इन्हें सेक लिया है, सुपर क्रिस्पी हो चुके हैं ये। तो अब हम इन्हें निकाल लेंगे।
तो फ्रेंड्स, मैंने इन्हें निकाल लिया। आप देख सकते हैं सुपर क्रिस्पी से टोस्ट हमारे तैयार हो चुके हैं बन करके। आप इन्हें ऐसे ही चाय के साथ खा सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी लगते हैं।
तो आप भी इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आई है तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। So bye bye guys, see you soon on my next video. Till then take care, thanks for watching my videos, thank you so much.